हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dinesh biology classes पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो सेशन में हम environment से जुड़े प्रमुख वन्य जीव संरक्षण परियोजनाओं के बारे में जानेंगे, जो आजकल हमारे विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में और environment सेशन में पूछे जाते हैं, जिनमें से बाघ परियोजना, हाथी परियोजना, गिद्ध संरक्षण परियोजना और कस्तूरी मृग परियोजना आदि हंगुल ऐसे परियोजनाएँ हैं जो विभिन्न एग्जामों में पूछे जा रहे हैं। सबसे पहला हमारा है project tiger. Project tiger जो है यह सन 1973 में आरंभ हुआ है। बाघों को बचाने के लिए भारत सरकार ने इस पर अपना एक अहम कदम उठाया है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस बाघों को बचाने के लिए ही मनाया जाता है, जिसे 29 जुलाई को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय अर्थात इंटरनेशनल टाइगर्स डे मनाते हैं। यह केंद्र सरकार अर्थात सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा प्रायोजित परियोजना है। अखिल भारतीय बाघ रिपोर्ट जो बाघों की संख्या को काउंट करती है, 2018 के अनुसार भारत में बाघों की संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थी, लेकिन इस समय 2020 और 21 के दौरान में जो है बाघों की संख्या में 50 की संख्या में या इससे कुछ अधिक वृद्धि हो गई है। बाघों का प्रदेश स्टेट ऑफ टाइगर्स हमारा मध्य प्रदेश राज्य कहलाता है, क्योंकि मध्य प्रदेश राज्य में बहुत सारे नेशनल पार्क भी हैं और यहाँ पर अधिकांशतः टाइगर्स का कंजर्वेशंस होता है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा सफ़ेद बाघ, वाइट टाइगर्स। ये एक ऐसे जीव हैं जो केवल अकेले मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं और पूरे विश्व का केवल सत्तर प्रतिशत बाघ केवल भारत देश में ही पाया जाता है। बाघ का वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टिग्रिस टिग्रिस है, जो बंगाल tiger नाम से फेमस है। दोस्तों, टाइगर्स का नेटिव प्लेस सुंदरबन डेल्टा राज पश्चिम बंगाल है, जहां से सभी बाघों को इंडिया के प्रत्येक राज्यों में कंजर्वेशन के लिए रखा गया हुआ है। नेक्स्ट परियोजना है elephant project, हाथी परियोजना। दोस्तों यहाँ पर जानेंगे सबसे पहले यह कब प्रारंभ हुआ है, तो 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को यह प्रोजेक्ट प्रारंभ हुआ था। अगर हम बात करते हैं राज्य से, तो झारखंड राज्य में सबसे पहले इस elephant project को लॉन्च किया गया था। अगर बात होती है झारखंड के किस ज़िले से प्रारंभ हुआ है, तो झारखंड के सिंहभूम ज़िले से project elephant प्रारंभ हुआ है। हाथी दांत की कीमत अधिक होती है और अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में इसकी अधिक मांग होने के कारण इसका अवैधानिक रूप से शिकार होता चला जा रहा है, जिससे हाथियों की संख्या में गिरावट आने पर केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को झारखंड के सिंहभूम जिले में इस परियोजना की शुरुआत हुई थी। हाथी का वैज्ञानिक नाम एलिफस मैक्सिमस है। विश्व हाथी दिवस प्रतिवर्ष 12 अगस्त को मनाया जाता है। हाथियों के संरक्षण के लिए ही इसे हम मनाते हैं elephant project, जो 7 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को प्रारंभ हुआ है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है गिद्ध संरक्षण परियोजना, वल्चर कंजर्वेशन प्लान। दोस्तों वल्चर जो हमारे प्रकृति के सफाई करता, इन्हें हम प्रकृति का सफाई करता कहते हैं। और ये एक समय था जहाँ बहुत संख्या में हमारे यहाँ पर बाघ वो सॉरी गिद्ध हुआ करते थे, और आज के इस समय में हम देखते हैं कि जो गिद्ध हैं ये बहुत ही रेयर केस में शायद कभी कभार दिखाई पड़ जाते हैं। एक दशक था जिसमें इनके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हुआ डाइक्लोफेनेक दवा दोस्तों, जिसके सेवन से ये गिद्ध खत्म हो गए।
गिद्ध संरक्षण परियोजना गिद्धों के संरक्षण के लिए हरियाणा सरकार के हरियाणा वन विभाग एवं बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी संक्षिप्त में बी एन एच एस के बीच एक सहमत पत्र पर वर्ष 2006 में हस्ताक्षर हुए। अर्थात गिद्धों के संरक्षण के लिए 2006 में एक परियोजना लॉन्च की गई थी। गिद्धों की मृत्यु का कारण पशुओं को दी जाने वाली डाइक्लोफिनेक दवा को बताया गया हुआ है। डाइक्लोफिनेक दवा जो है पशुओं को दी जाती थी, जिससे पशु का अगर उपचार के दौरान मृत्यु हो जाता था तो इनको बाहर ऐसे खुले में फेंक देते थे, जिससे हमारे प्रकृति के सफाई करता, जिन्हें हम गिद्ध जानते हैं, जब ये इनको खाने के लिए आए तो इनके द्वारा मांस का भक्षण करने पर इन मांस में मिले डाइक्लोफिनेक दवा से इनकी मृत्यु होती चली गई। इन्हें हम प्रकृति के शोधनकर्ता नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये हमारे प्रकृति के साफ करने का कार्य करते हैं। क्योंकि सफाई करता ऐसे हैं ये कि अगर कहीं बाहर खुले में कोई मृत पशु पड़ा होता था तो ये इसको जल्दी से जल्दी खाकर ख़त्म कर देते थे और हमारा प्रकृति साफ हो जाता था। गिद्ध का वैज्ञानिक नाम जाइपस इंडिकस है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है कस्तूरी मृग परियोजना। दोस्तों, यह परियोजना International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, इसे हम संक्षिप्त में आई यू सी एन कहते हैं। आई यू सी एन के सहयोग से उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य में 1970 के दशक में यह परियोजना शुरुआत की गई थी। कस्तूरी मृग के लिए शिकारी देवी वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि हिमाचल प्रदेश में है और बद्रीनाथ अभ्यारण्य जो उत्तराखंड में है, इसके लिए फेमस हैं। अर्थात इन दो वन्यजीव अभ्यारण्यों में कस्तूरी मृग देखे और पाले जाते हैं।
कस्तूरी मृग का वैज्ञानिक नाम मॉस्कस क्राइसोगैस्टर है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है hungul project. यूरोपियन रेंडियर प्रजाति का यह हिरण वर्तमान में केवल दाचीगाम नेशनल पार्क, जो जम्मू कश्मीर में है, में ही बचा हुआ है। अर्थात यूरोपियन रेंडियर जिसे हंगुल कहते हैं, यह केवल भारत देश के जम्मू कश्मीर, जो कि एक राज्य था, अब केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है, के दाचीगाम राष्ट्रीय पार्क में ही बचा हुआ है। hungul pariyojana की शुरुआत 1970 में हुई है। इसका वैज्ञानिक नाम सर्वस एलिफस हंगुलू है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है लाल panda project, red panda. लाल पांडा जो कि एक प्रजाति का कैट बियर है। लाल पांडा पूर्वी हिमालय क्षेत्र के ईस्टर्न हिमालय रीजन्स में 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। अरुणाचल प्रदेश में इसे कैट बियर अर्थात तो बिल्ली के समान भालू नाम से जानते हैं। इसकी कम होती जा रही जनसंख्या के कारण वर्ष उन्नीस सौ छियानबे में विश्व प्रकृति निधि अथवा विश्व वन्य जीव कोष, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, इसका पूरा नाम होता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड अर्थात विश्व वन्य जीव कोष के सहयोग से पद्मजा नायडू हिमालयन जंतु पार्क के द्वारा रेड पांडा अर्थात लाल पांडा परियोजना की शुरुआत की गई है। यह जो परियोजना है उन्नीस सौ छियानबे में शुरुआत की गई थी। आईयूसीएन के अंतर्गत संकटग्रस्त जीव के रूप में भी इसे सूचीबद्ध किया गया है। International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, जो कि एक रेड डाटा बुक बनाती है, के अंतर्गत रेड पांडा को अर्थात लाल पांडा को संकटग्रस्त इंडेंजर्ड की प्रजाति में रखा गया हुआ है। इंडेंजर्ड स्पीसीज की कोट में रखा गया है, सूचीबद्ध किया गया है।
हिमालयन red panda का वैज्ञानिक नाम आइल्यूरस फुलजेंस है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है कछुआ संरक्षण परियोजना, टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट। यह प्रोजेक्ट कछुआ के संरक्षण के लिए समर्पित है। कछुआ की यह एक प्रजाति है जिसे ओलिव रिडले कहा जाता है, जो उड़ीसा के तट पर पाए जाते हैं। उड़ीसा राज्य है, वहाँ के समुद्री तट पर अधिकांशतः ओलिव रिडले प्रजाति के कछुए पाए जाते हैं। कछुआ संरक्षण परियोजना सन 1975 में प्रारंभ हुआ था। इसका यूज कीमती दवाओं के बनाने में होता है, तो इसलिए कीमती दवाओं के, कीमती दवाओं में उपयोग होने के कारण इनकी संख्या में कमी आने लगी, जिसको देखकर उड़ीसा सरकार ने उन्नीस सौ सतासी में कटक जिले के भितरकनिका अभ्यारण्य में इनके संरक्षण के लिए योजना प्रारंभ की थी। उन्नीस सौ सतासी में इसको मान्यता दी तो गई थी, लेकिन 1975 में जाकर के इसको बल मिला था। कछुआ संरक्षण परियोजना 1975 में प्रारंभ हुई, किंतु उन्नीस सौ सतासी में भितरकनिका अभ्यारण्य जो कि कटक जिले के उड़ीसा में पड़ता है, में संरक्षण के लिए योजना प्रारंभ की गई थी। इसका वैज्ञानिक नाम लेपिडोकीलिस ओलिवेसिया है। अगला प्रोजेक्ट है Manipur thamin pariyojana, thamin project. Manipur के लोकटक झील के दक्षिणी पूर्वी भाग में पाए जाने वाले विश्व के इस दुर्लभ स्तनधारी के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ सतहत्तर में इस परियोजना की शुरुआत की गई थी। थामिन एक विशेष प्रकार का हिरण है जो केवल Manipur के लोकटक झील के दक्षिणी पूर्वी हिस्से में पाए जाते हैं। दोस्तों, Manipur राज्य में लोकटक झील जो है एक विशिष्ट झील है, जहां पर विश्व का केवल एक फ्लोटिंग करता हुआ, तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है, जिसका नाम है केबुल लमजाओ नेशनल पार्क।
थामिन का वैज्ञानिक नाम रोसरवस एल्डी थामिन होता है। दोस्तों, इसी श्रृंखला में अगला हमारा प्रोजेक्ट है गंगा नदी डॉल्फिन संरक्षण परियोजना। गंगा नदी डॉल्फिन संरक्षण, dolphin conservation in Ganges river. दोस्तों, गंगा नदी डॉल्फिन जिसको सूस भी कहा जाता है, 5 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा नदी डॉल्फिन है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बन जाता है। जो सेकंड क्वेश्चन है कि इसका संरक्षण कब प्रारंभ हुआ है, तो दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जिसे हम कहते हैं world wild life fund, world wild life fund के सहयोग से इंडिया में जो इसकी ब्रांच बनी हुई है, इन्होंने उन्नीस सौ सत्तानवे से स्थानीय समुदायों के साथ सहयोग के आधार पर गंगा नदी डॉल्फिन के संरक्षण हेतु कार्यक्रम चलाया जा रहा है। यह प्रोजेक्ट बिहार के भागलपुर जिले के बिहार के भागलपुर जिले में सुल्तानगंज से कहलगांव के मध्य गंगा नदी क्षेत्र में गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य की स्थापना की गई है। भारत ने 3 मई 2013 को जलीय जीव डॉल्फिन को नॉन ह्यूमन पर्सन का दर्जा दिया है, अर्थात इसे कोई भी व्यक्ति चाहे जहां पर भी होगा इसको छू नहीं सकता है, अर्थात इससे कोई भी एक्टिविटी प्ले नहीं कर सकता है, इसीलिए इसे नॉन ह्यूमन पर्सन का दर्जा दिया गया है। और अगर बात की जाए तो कब से यह प्रोजेक्ट चल रहा है, तो उन्नीस सौ सत्तानवे से यह प्रोजेक्ट हमारा लॉन्च हुआ है, गंगा नदी डॉल्फिन प्रोजेक्ट, और 2013 में इसे नॉन ह्यूमन पर्सन का दर्जा दिया गया है। दोस्तों, इसी श्रृंखला में जानेंगे गैंगेटिक डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम प्लेटेनिस्टा गैंगेटिका है। अगला प्रोजेक्ट है हिम तेंदुआ परियोजना, project snow leopard. दोस्तों, इसका प्राप्ति स्थल हिमालय क्षेत्र होता है, अर्थात यह चूँकि लिखा गया हुआ है हिम तेंदुआ, चूँकि यह हिम इलाकों में मिलता है जहाँ पर अधिकांशतः बर्फ़ होती है, वहीं पर ये पाए जाते हैं। इस प्रकार के प्रजाति के तेंदुए होते हैं। IUCN, जैसा कि आपको बताया गया हुआ है, International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources ने 1972 में, सन 1972 में हिम तेंदुआ को संकटग्रस्त श्रेणी में रखा है। project snow leopard की शुरुआत 20 जनवरी 2009 को प्रारंभ की गई है। इसका रीजन snow leopard की संख्या में कमी आते देख राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने मिलकर के project snow leopard को सन 2009 में प्रारंभ किया है। snow leopard का साइंटिफिक नेम होता है पैंथेरा अनसिया। दोस्तों, अगला हमारा प्रोजेक्ट है गैंडा pariyojana, rhino project, project rhinoceros. इसे हम कॉमनली rhinoceros भी कहेंगे। और यह प्रोजेक्ट सन उन्नीस सौ सतासी में प्रारंभ हुआ है। एक सींग वाले गैंडे केवल भारत देश में पाए जाते हैं। गैंडे के सींग से कामोत्तेजक औषधि, जो एक सेक्सुअल अराउजर के लिए काम में दवा आती है, उसका निर्माण इसके सींग से किया जाता है। गैंडा संरक्षण परियोजना का प्रारंभ उन्नीस सौ सतासी में प्रारंभ हुआ है। और दोस्तों बता दें, जो गैंडा है हमारे राज <clears throat> हमारे देश में मानस राष्ट्रीय पार्क असम में है, काजीरंगा नेशनल पार्क असम में है, जो कि बहुत फेमस राष्ट्रीय उद्यान है और आजकल काफ़ी का कॉम्पिटिटिव परीक्षाओं में इसका क्वेश्चन ट्रेंड करता है। मानस राष्ट्रीय पार्क, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क, जहाँ पर एक सींग के गैंडे का संरक्षण किया जाता है। और इसके साथ ही साथ में जलदापारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जो पश्चिम बंगाल में स्थापित है, वहाँ पर भी गैंडे का संरक्षण होता है।
नेक्स्ट है हमारा गैंडे का साइंटिफिक नेम rhinoceros यूनिकॉर्निस होता है, rhinoceros यूनिकॉर्निस। दोस्तों, इस श्रृंखला में हमारा अगला प्रोजेक्ट है गिर लायन प्रोजेक्ट, गिर सिंह pariyojana. एशियाई सिंहों का घर गिर नेशनल पार्क है और गिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। एशियाई शेर, इसे हम सामान्यतः बब्बर शेर भी कहते हैं, जो केवल गुजरात राज्य में पाए जाते हैं। गिर प्रोजेक्ट की शुरुआत 1973 में प्रारंभ हुई थी। यह pariyojana एशियाई शेरों की संख्या में कमी को देखते हुए 1973 में केंद्र सरकार ने इसे पारित किया है। शेर का वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा लियो। नेक्स्ट प्रोजेक्ट है मगरमच्छ संरक्षण pariyojana, क्रोकोडाइल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट। मगरमच्छ संरक्षण pariyojana 1974 में प्रारंभ हुआ था। 1974 में प्रारंभ किया गया था। 1978 ईस्वी में 16 मगरमच्छ प्रजनन केंद्र स्थापित किए गए हैं हमारे भारत राज्य में। सर्वाधिक मगरमच्छ के जो अभ्यारण्य हैं वो हमारे आंध्र प्रदेश राज्य में हैं। उड़ीसा के भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में लवण युक्त जल में रहने वाले मगरमच्छों की संख्या सर्वाधिक है। वैज्ञानिक नाम गैवियालिस गैंगेटिकस है। दोस्तों, आज आपने जाना प्रोजेक्ट क्रोकोडाइल जो कि 1974 में प्रारंभ हुआ है और यह जो प्रोजेक्ट है सबसे ज़्यादा मात्रा में अगर हम पाते हैं मगरमच्छ तो हमारे आंध्र प्रदेश राज्य में है और केंद्रीय मगरमच्छ प्रजनन एवं प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान हमारा हैदराबाद में है। उड़ीसा के भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक मात्रा में मगरमच्छों की संख्या रिपोर्ट की गई हुई है।
ऐसे एक नज़र डाल देते हैं पुनः फिर से। गिर लायन प्रोजेक्ट हमारा 1973 में लॉन्च हुआ था, जो कि एशियाई सिंहों का घर माना जाता है। यह हमारा गुजरात राज्य में स्थापित है गिर नेशनल पार्क और Gir wild life sanctuary. Next इसी क्रम में है गैंडा संरक्षण परियोजना, जो कि हमारा उन्नीस सौ सतासी में आरंभ हुआ था और मानस राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा, जल्दापारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसके मुख्य शरण स्थल हैं। और इससे आप जान लीजिए कि एक सींग वाले गैंडे से कामोत्तेजक औषधि बनाई जाती है। हिम तेंदुआ अर्थात snow leopard project 1972 में लॉन्च किया गया है। सॉरी, उन 2009 में लॉन्च किया गया था, जबकि 1972 में आईयूसीएन ने इसे इंडेंजर्ड की श्रेणी में शामिल किया था। प्रोजेक्ट गंगा नदी डॉल्फिन जो है यह हमारा उन्नीस सौ सत्तानवे में प्रारंभ हुआ है, जबकि गंगा नदी डॉल्फिन को 5 अक्टूबर 2009 को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है। Manipur thamin project यह 1977 में लॉन्च किया गया था। project turtle अर्थात टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट, जो कि ओलिव रिडले प्रजाति के कछुओं का संरक्षण करती है। यह संरक्षण परियोजना जो है 1975 में प्रारंभ हुई थी, लेकिन उन्नीस सौ सतासी में उड़ीसा के भितरकनिका कटक जिले में स्थापित है। यहाँ पर इसका संरक्षण सबसे पहले प्रारंभ किया गया था। लाल पांडा प्रोजेक्ट जो है उन्नीस सौ छियानबे में बनाया गया था, जो कि पद्मजा नायडू हिमालयन जंतु पार्क में प्रारंभ किया गया था। hungul project हमारा 1970 में प्रारंभ हुआ है और कस्तूरी मृग परियोजना भी 1970 में लॉन्च हुई थी और यह केदारनाथ अभ्यारण्य में और हिमाचल प्रदेश के शिकारी देवी अभ्यारण्य और बद्रीनाथ अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। गिद्ध परियोजना जो है हमारा केवल 2006 में प्रारंभ हुआ है। इसके साथ ही आगे बचा है हमारा एलिफस मैक्सिमस, जिसे हम elephant project कहते हैं। यह सात दिसंबर उन्नीस सौ बानबे को प्रारंभ हुआ था। मध्य प्रदेश राज्य में शेरों बाघों की संख्या सर्वाधिक है, इसीलिए इसे हम स्टेट ऑफ टाइगर्स नाम से जानते हैं। यह प्रोजेक्ट जो है हमारा दो उन्नीस सौ तिहत्तर में उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रारंभ हुआ था। बाघों की संख्या में कमी को देखते हुए भारत सरकार ने इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस प्रतिवर्ष उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों को भी शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.